नमस्कार दोस्तों, Exam Conquers चैनल पे आपका स्वागत है। मैं हूं केदारनाथ मिश्रा। दोस्तों, ये समय हमारी daily current affairs की वीडियो का है। आज है 25 अक्टूबर, तो चलिए 25 अक्टूबर की महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी खबरें देख लेते हैं। लेकिन उसके पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि कोई भी नई अपडेट वो सबसे पहले आपको मिले। और हाँ, परीक्षा संबंधी खबरों की जानकारी के लिए और इन तथ्यों की पीडीएफ पाने के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल और WhatsApp Channel भी ज्वाइन कर लीजिए, उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो दोस्तों चलिए आज के current affairs की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, चूंकि हमारा जो current affairs है वो उसमें केवल उन्हीं प्रश्नों को शामिल किया जाता है जिनकी परीक्षा में आने की संभावना बहुत अधिक होती है, इसलिए daily current affairs की जो वीडियो है वो 10 से 12 मिनट की वीडियो होती है, बहुत छोटी वीडियो होती है, इसलिए पूरा देखने का प्रयास करें ताकि जो है आपका एक भी करंट अफेयर परीक्षा के दौरान गलत ना होने पाए, ठीक है ना। तो चलिए शुरू करते हैं 25 अक्टूबर की महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी खबरें। आज की पहली खबर है, हाल ही में WHO ने भारत के पहले टाइफाइड टीके को मंजूरी दे दी है, ठीक है ना। तो भारत के पहले टाइफाइड टीके का नाम क्या है ये बताना है आपको। प्रश्न क्या है, देखिए WHO ने भारत के पहले टाइफाइड टीके को मंजूरी दे दी है और भारत के पहले टाइफाइड टीके का नाम क्या है, तो यह नाम है जाइवैक टीसीवी, ठीक है ना। ये भारत का पहला टाइफाइड टीका है, ठीक है ना। दोस्तों, आप जानते हैं कि जो टाइफाइड होता है वह किससे होता है, साल्मोनेला टाइफी नामक जीवाणु से। किससे होता है, ये होता है साल्मोनेला, साल्मोनेला टाइफी नामक जीवाणु से होता है टाइफाइड, ठीक है ना। तो इसी के लिए भारत ने पहला टाइफाइड टीका विकसित किया है जिसका नाम है जाइवैक टीसीवी, ठीक है ना। अब देखिए, ये जाइडस लाइफ साइंसेज लिमिटेड द्वारा विकसित किया गया है। किसके द्वारा, जाइडस एक कंपनी है, क्या है, जाइडस एक कंपनी है और इसके द्वारा जो है यह विकसित किया गया है टीका जाइडस लाइफ साइंसेज लिमिटेड के द्वारा, ठीक। और यह अहमदाबाद गुजरात में विकसित किया गया है। कहाँ, अहमदाबाद गुजरात के लैब में यह विकसित किया गया है, अहमदाबाद के लैब में यह विकसित किया गया है, ठीक है ना। तो हाल ही में WHO ने भारत के पहले टाइफाइड टीके को जो मंजूरी दी है वो उसका नाम है जाइवैक टीसीवी। अब जानते हैं कि टाइफाइड साल्मोनेला टाइफी नामक जीवाणु से होता है, यह भी याद रखिएगा। और इसे जाइडस लाइफ साइंसेज लिमिटेड ने इसे विकसित किया है, यह कंपनी है, ठीक है ना। और अहमदाबाद के गुजरात में इसे विकसित किया गया है, ठीक है ना। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
अक्टूबर 2024 में भारत के किस पड़ोसी देश ने अपने यहाँ भारत की यूपीआई सेवा को मंजूरी प्रदान की? ठीक है ना, अक्टूबर 2024 में भारत के किस पड़ोसी देश ने अपने यहाँ भारत की यूपीआई सेवा को मंजूरी प्रदान की है? तो वह पड़ोसी देश है मालदीव। आपने सुना होगा कि भारत और मालदीव के बीच में एक समय था जो बहुत तनाव उत्पन्न हो गया था और एक बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जब लक्षद्वीप के तट पे अपना एक फोटो वायरल किया था, लक्षद्वीप के तट पे वो गए थे और बताए थे यह भारत की सबसे खूबसूरत जगह है, तो मालदीव का जो पर्यटन का कारोबार था वो लगभग खत्म होने के कगार पर आ गया था। तो भारत और मालदीव के बीच में जो संबंध थे वो बहुत तनावपूर्ण हो गए थे। लेकिन हाल ही में मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू जो है भारत की यात्रा पे रहे और यहाँ उन्होंने घोषणा की कि भारत यूपीआई, भारत की यूपीआई सेवा को जो है मालदीव में लागू किया जाएगा। साथ ही भारत ने भी मालदीव में 700 आवासीय घरों का निर्माण किया है। कितने? 700 आवासीय घरों का निर्माण किया है और हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उन आवासीय घरों को मालदीव सरकार के हवाले किया है। ठीक है ना, तो यह बहुत इंपॉर्टेंट है कि भारत के किस पड़ोसी देश ने अपने यहाँ यूपीआई की सेवा को मंजूरी दी है, तो वह है मालदीव। ठीक है ना, नेक्स्ट देख लेते हैं। देखिए हाल ही में बिहार पर, बिहार में कहां पर पहले ड्राई पोर्ट का उद्घाटन किया गया है? हाल ही में बिहार में कहां पर पहले ड्राई पोर्ट का उद्घाटन किया गया है? तो यह है बिहार का बिहटा में। ठीक है ना, तो यह bpsc परीक्षा के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। हाल ही में बिहार में कहां पर पहले ड्राई पोर्ट का आयोजन, उद्घाटन किया गया है? तो यह बिहटा में किया गया है। दोस्तों आपको पता है कि बिहार जो है किसी समुद्र के तट पर स्थित नहीं है, तो वहां जो है पोर्ट का निर्माण होना बहुत कठिन काम है, तो इसीलिए ड्राई पोर्ट का निर्माण किया गया है बिहार के बिहटा में। यहाँ से जो है बिहार की जो वस्तुएं हैं उन्हें जो है बाहर, बाहर की तरफ निर्यात किया जा सकता है। ठीक है ना, तो निर्यात को बढ़ावा देने के लिए बिहार में ड्राई पोर्ट का उद्घाटन किया गया है और वह कहाँ किया गया है? बिहटा में किया गया है। ठीक है ना, नेक्स्ट देख लेते हैं। देखिए हाल ही में किस भारतीय महिला हॉकी खिलाड़ी ने संन्यास की घोषणा की है? फिर से सुनिए, हाल ही में किस भारतीय महिला हॉकी खिलाड़ी ने संन्यास की घोषणा की है? तो रानी रामपाल ने। ठीक है ना, रानी रामपाल एक भारतीय महिला हॉकी खिलाड़ी है और हाल ही में इन्होंने संन्यास की घोषणा की है। ठीक है ना, तो भारतीय महिला हॉकी खिलाड़ी जिसने संन्यास की घोषणा की वह कौन है? वह है रानी रामपाल। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं। देखिए हाल ही में global anti racism championship award 2024 से किसे सम्मानित किया गया है?
फिर से सुनिए, हाल ही में global anti racism championship award से किसे सम्मानित किया गया है? तो यह सम्मानित किया गया है उर्मिला चौधरी को और यह नेपाल की रहने वाली हैं। दोस्तों आपको पता होगा कि उर्मिला चौधरी जो है एक बंधुआ मजदूर थी। क्या थी? बंधुआ मजदूर थी, ठीक है ना। और इन्होंने इसके खिलाफ जो है एक अभियान चलाया और उसको खत्म करने में सफलता पाई, इसीलिए इनको global anti racism championship award से सम्मानित किया गया है। और इन्हें यह सम्मान दिया है अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने। कहाँ पे दिया है? वाशिंगटन डीसी में यह पुरस्कार इन्हें प्रदान किया गया है, ठीक है ना। तो फिर से देखिए, global anti racism championship award 2024 से सम्मानित किया गया है उर्मिला चौधरी को और यह नेपाल की रहने वाली हैं। अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने वाशिंगटन डीसी में इन्हें यह पुरस्कार दिया है, ठीक है ना। नेक्स्ट देख लेते हैं। देखिए, पोलियो दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? विश्व पोलियो दिवस, सॉरी, विश्व पोलियो दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है 24 अक्टूबर को, ठीक है ना। विश्व पोलियो दिवस 24 अक्टूबर को मनाया जाता है और इस वर्ष की थीम है हर बच्चे तक पहुंचने का वैश्विक मिशन, यानी global mission to reach every child, ठीक है ना। तो विश्व पोलियो दिवस की तिथि को मनाया जाता है 24 अक्टूबर के दिन मनाया जाता है और इस बार इसकी थीम है हर बच्चे तक पहुंचने का वैश्विक मिशन, यानी global mission to reach every child. अब दोस्तों एक महत्वपूर्ण बात इसमें आपको यह बताना है, क्या आपने कभी सोचा कि विश्व पोलियो दिवस 24 अक्टूबर को ही क्यों मनाया जाता है? तो हम आपको बता दें कि 24 अक्टूबर के दिन जॉन साल्क, किसका? जॉन साल्क का जन्मदिन है और उनके जन्मदिन के नाते ही 24 अक्टूबर के दिन विश्व पोलियो दिवस मनाया जाता है। अब ये जॉन साल्क के जन्मदिन पे क्यों मनाया जाता है? क्योंकि इन्होंने ही सबसे पहला पोलियो का टीका खोजा था। क्या खोजा था? पोलियो का, पोलियो का टीका सबसे पहले जॉन साल्क ने ही खोजा था, इसीलिए जो है इनके जन्म दिवस, जन्म दिवस के दिन ही 24 अक्टूबर को विश्व पोलियो दिवस मनाया जाता है, ठीक है ना। यानी जॉन साल्क का जो जन्मदिन है वो 24 अक्टूबर को है और इन्हीं के सम्मान में 24 अक्टूबर के दिन पोलियो, विश्व पोलियो दिवस मनाया जाता है। और ऐसा इसलिए है क्योंकि जॉन साल्क ने ही सबसे पहले पोलियो का टीका बनाया था। पोलियो के टीके को साल्क टीका भी कहते हैं। क्या कहते हैं? पोलियो के टीके को साल्क टीका भी कहते हैं, इस नाम से भी इसे जानते हैं। तो इस तथ्य को याद रखिएगा कि विश्व पोलियो दिवस 24 अक्टूबर के दिन मनाया जाता है और 24 अक्टूबर की तिथि इसलिए तय की गई है क्योंकि यह जॉन साल्क का जन्मदिन है और इन्हीं के सम्मान में 24 अक्टूबर के दिन को विश्व पोलियो दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं। देखिए हाल ही में भारत की भाषाई विरासत पर, किस पर? हाल ही में भारत की भाषाई विरासत पर प्रवासी परिचय सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो यह किया गया रियाद, सऊदी अरब में, ठीक है ना। भारत की भाषाई विरासत पर प्रवासी परिचय सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो यह रियाद, सऊदी अरब में किया गया है। आप इसको याद रखने के लिए प्रवासी परिचय सम्मेलन 2024 ही याद रखिएगा कि इसका आयोजन, इससे आसान हो जाएगा याद करना। तो प्रवासी परिचय सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो यह किया गया रियाद, सऊदी अरब में, ठीक है ना। अब देखिए इसकी थीम क्या थी? इसकी थीम थी भारत की, इसकी थीम क्या है? भारत की शास्त्रीय भाषाएं, ठीक है ना। तो इसकी थीम है भारत की शास्त्रीय भाषाएं। अब देखिए भारत की शास्त्रीय भाषाओं के बारे में जान लेते हैं। इस समय भारत की कित-, कुल कितनी शास्त्रीय भाषाएं हैं? देखिए आपको पता होगा वर्तमान में भारत की कुल 11 शास्त्रीय भाषाएं हैं। क्या है? भारत की कुल 11 शास्त्रीय भाषाएं हैं। पहले कितनी थी भारत की शास्त्रीय भाषाएं? कुल 6 थी, ठीक है ना। कौन कौन सी थी? तो पहले जो 6 शास्त्रीय भाषाएं थी वो थी तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, उड़िया, ठीक है। पहले जो है तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, उड़िया और संस्कृत, यह 6 शास्त्रीय भाषाएं पहले थी, लेकिन अभी हाल ही में 5 और शास्त्रीय भाषाओं को मान्यता दे दिया गया है। ये कौन शास्त्रीय भाषाएं हैं? तो देखिए 5 और जो हैं वो हैं पाली, प्राकृत, असमिया, पाली, प्राकृत, असमिया, बंगाली और मराठी, ठीक है ना। तो यह 5 और शास्त्रीय भाषाएं हैं जिन्हें मान्यता प्रदान की गई है। तो अब याद रखिए कुल 11 शास्त्रीय भाषाएं हैं, ठीक है ना, जिसमें से पहले 6 थी। कौन कौन सी? तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, उड़िया और संस्कृत, ठीक है। वर्तमान में हाल ही में 5 और शास्त्रीय भाषाओं को दर्जा दिया गया है। एक है पाली, प्राकृत, असमिया, बंगाली और मराठी। देखिए इस प्रश्न को दो तरीके से पूछा जा सकता है। एक तो ये है कि भारत में वर्तमान में कुल कितनी शास्त्रीय भाषाएं हैं, तो कुल 11 हैं। और एक दूसरा तरीका यह है पूछने का कि हाल ही में किसे शास्त्रीय भाषाओं के दर, में शामिल किया गया है, किन्हें शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया है, तो वह है पाली, प्राकृत, असमिया, बंगाली और मराठी को। हो सकता है कि इनमें से किसी एक को गलत दे करके आपसे पूछ ले कौन इसमें शामिल नहीं है, या तो सभी के बारे में पूछ ले कि उपर्युक्त में से सभी इसमें शामिल है, ठीक है।
तो दोस्तों ये थे आज यानी 25 अक्टूबर के महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी तथ्य। ये तथ्य आपको कैसे लगे आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और हाँ, इन तथ्यों की पीडीएफ के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल और WhatsApp Channel ज्वाइन कर लीजिए, वहां से आप इन तथ्यों की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और हाँ दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि कोई भी नई अपडेट वो सबसे पहले आपको मिले। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए तथ्यों के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें और मेहनत से पढ़ाई करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।